असला Therapy viewers आज हम बनाने जारे हैं world famous salad Caesar salad Caesar salad कई लोग with chicken बनाते हैं और कई लोग without chicken आज Caesar salad के साथ Caesar dressing and seasoned croutons बनाना भी बताऊंगी तो चलिए चलते हैं Caesar salad के ingredient list की तरफ इसमें हम सबसे पहले एक chicken breast फिले लेंगे इसको हमने बीच में से कट करके two pieces कर लेना है क्योंकि ये थिक होता है तो इसकी थिकनेस कम करने के लिए हम इसको two pieces में कट कर लेंगे और अब हम इनको marinate करेंगे जिसके लिए हम लेंगे और ये हाफ टीबिल स्पोन हम ब्राउन शुगर लेंगे इसको यूज करने से चिकन पर बहुत अच्छा कलर आता है और हम लेंगे वन टीबिल स्पोन वाइट विनेगर अब ये सारे इंग्रीडियन्स चिकन पर अच्छे तरह से रब करेंगे और दोनों साइड से कोट कर देंगे और अब इसको कवर करके 30 मिनट्स मैरिनेशन के लिए रख देंगे अब हम प्रिपेर करते हैं सीजर साले ड्रेसिंग जिसके लिए हम लेंगे वन कप मयोनीज और टू टेबल स्पोन योगर्ट अगर आप योगर्ट यूज नहीं करना चाहरे हैं तो इसकी जगा आप वन टेबल स्पोन विनेगर भी यूज कर सकते हैं क्रीमी टेक्च्चर के लिए मैं योगर्ट प्रेफर करती हूँ और हम लेंगे टू गालिक क्लव्स जिसको हम फाइन चॉप कर लेंगे हाफ टीस्पोन ब्लेक पेपर पाउडर वन टीबल स्पोन वूस्टर शार सॉस वन थर्ट कप अफ लेमन जीस सीजर ड्रेसिंग का मोस्ट इंपोर्टन इंक्रेटियन जिसके बिना सीजर ड्रेसिंग और सालेट नहीं बनती वो है पामेजान चीज इसका मैं हाफ कप यूस कर रही हूँ वन टेबल स्पोन मस्टर पेस्ट अथेंटिक टेस्ट के लिए यूस करेंगे हाफ टीस्पोन सी सॉल्ट अब इन सबको अच्छी तरह से विस्ट करेंगे आप चाहें तो इसको ब्लेंडर पॉट में ब्लेंड भी कर सकते हैं जो ट्रेडिशनल सीजर ड्रेसिंग होती है उसमें एंचोवीज जोकी एक स्मॉल फिश होती है उसका पेस्ट यूस किया जाता है मुझे परसनली एंचोवीज पसंद नहीं है तो मैं उसको यूज नहीं कर रही हूँ इसमें आप चाहें तो उसको एट कर सकते हैं अब इसको थोड़ा सा ब्लेंड करके इसमें एट करेंगे टू टेबल स्पून वर्जिन ओलिव ओल और अब एक बार फिर अच्छी तरह से इसको विस्ट करेंगे इस ड्रेसिंग की हमने पोरिंग कंसिस्टेंसी रखनी है ये देखिए स्मूथ, क्रीमी, रिच, डिलीशिस, सीजर ड्रेसिंग तैयार है अब हम इसको एक साइट पे रखते हैं और अब हम बनाएंगे क्रूटॉंस वैसे तो बेस्ट क्रूटॉंस फ्रेंच ब्रेट बगेट के बनते हैं लेकिन हम नॉर्मल ब्रेट से भी क्रूटॉंस बना सकते हैं इसके लिए हम लेंगे फोर ब्रेट स्लाइसिस और इनको वन इंच क्यूब्स में कट कर लेंगे ये देखिए, क्रूटॉंस का ये साइज रहेगा अब मैं प्लेन क्रूटॉंस नहीं बना रही हूँ सीजर सालेड में हम यूज करेंगे सीजन्द क्रूटॉंस जिसकी सीजनिंग के लिए हम यूज करेंगे 2 टेबिल स्पॉन एक्ट्रो वर्जिन ओलिव ओल 1 टी स्पॉन सॉल्ट 1 टी स्पॉन बलेक पेपर पाउडर और इटैलियन फ्लेवर के लिए हम यूज करेंगे 1 टेबिल स्पॉन ओरिगैनो लीज और 1 टेबिल स्पॉन मिंस्ट कालिक अब इन सब को मिक्स कर लेंगे अब बेकिंग ट्रे में हम एक बेकिंग शीट लगाएंगे और क्रूटोंस उस पर फैला देंगे और इन पर ये फ्लेवर ड्रेसिंग ड्रिजल करेंगे और फिर सारे बेट पीसिस को अच्छी तरह से टॉस करेंगे अब इनको बेकिंग ट्रे पे अच्छी तरह से स्प्रेट कर देंगे ताकि ये दोनों साइट से अच्छी तरह से टोस्ट हो जाएं अब इनको 180 डिग्रीज पर 10 मिनिट्स तर ग्रिल करेंगे या फिर जब तक ये डन ना हो जाएं और अब 10 मिनिट्स के बाद ये देखिए अरोमेटिक क्रिस्फी सीजन्ट क्रूटॉन्स रिदी हैं अब हम इनको साइट पर रख देंगे और अब ये चिकन फिलेज मेरिनेट हो चुके हैं अब हम इसको ग्रिल करेंगे जिसके लिए एक ग्रिल पैन को वन टिबिल स्पून ओयल से ग्रीस करेंगे और अब इसमें ये चिकन फिलेज रख देंगे फिलेम लो टू मीडियम होनी चाहिए यहाँ पर आपने एक बात का ध्यान रखना है कि फिलेज पैन में डालने के पाद इसको पांच मिनट से पहले टर्न नहीं करना है क्योंकि पैन में डालते ही चिकन चिपक जाता है पैन के साथ अगर आप इसको फॉरण टर्न करेंगे तो चिकन के लुक खराब हो जाएगी पांच मिनट के बाद चिकन खुद बखुद पैन छोड़ देता है तब आप इसको टर्न कर सकते हैं यह देखिए अब पांच मिनट के बाद कितना इसली हम इसको टर्न कर सकते हैं नाइस ग्रिल मारक्स पोरफिट और अब दूसरी साइड से भी इसको हम पांच मिनट के लिए grill करेंगे और अब यह देखिए दोनों साइड से अच्छी तरह से grill हो चुका है अब हम इसको प्लेट में निकाल लेंगे यहाँ पर मैं एक बात आपको और बताऊंगी कि ग्रिल चिकिन बिल्कुल जब नॉर्मल रूम टेंपरेचर पर आ जाएगा हम इसको तब ही कट करेंगे इससे होगा ये कि चिकिन का जो जूस होगा वो चिकिन में ही रहेगा गरम चिकिन कट करने से इसका सारा जूस निकल जाता है और चिकिन ड्राइ हो जाता है ये देखिए ये अब रूम टेंपरेचर पर आ चुका है और अब हम इसको कट करेंगे मैं एक पीस को ऐसे डाइगनली कट करूँगी यह इस तरहां से यह देखिए और सेकिंड पीस को हम बाइट साइज में कट करेंगे यह इस तरहां से यह देखिए यह बाइट साइज में कट किया है हमने अब हम इसको भी साइट पर रख देते हैं Caesar salad में originally romaine lettuce यूज़ किया जाता है लेकिन आप iceberg lettuce भी यूज़ कर सकते हैं मैं यहां तीन iceberg lettuce यूज़ कर रहे हूँ इसको आपने अच्छी तरह से fresh water में rinse करके absorbent paper से dab करके dry कर लेना है Please make sure lettuce में moisture नहीं रहना चाहिए Otherwise salad runny and croutons soggy हो जाएंगे फिर आप इसको ऐसे वान इंच bite size में cut कर लें अब हमें salad को दो तरह से serve करेंगे एक हम इस तरह से serve करेंगे कि एक mixing bowl में सबसे पहले lettuce लेंगे फिर ये bite size में जो हमने chicken fillet cut किया था वो add करेंगे और add करेंगे slice green olives और फिर ये delicious smooth and creamy Caesar dressing pour करेंगे और अब इसको gently toss करेंगे ये देखिए सब Caesar dressing में अच्छी तरह से coat हो चुका है अब हम इसमें add करेंगे parmesan cheese then again toss it very gently अब इस salad में हम serving time पर crotons add करेंगे वरना हो सौगी हो सकते हैं अब second type of serving में हम एक salad serving bowl लेंगे उसके अंदर पहले lettuce रखेंगे और अब इसके ऊपर ये जो हमने diagonally chicken pieces cut किये थे वो रखेंगे और अब sides में हम crotons लगाएंगे और add करेंगे sliced green olives और अब pour करेंगे Caesar salad dressing और इसके ऊपर अब sprinkle करेंगे parmesan cheese and here it is ये healthy scrumptious Caesar salad ready है आप इसको इस तरह से भी serve कर सकते हैं और इस तरह से भी और साथ में extra croutons and salad dressing भी serve करिएगा अब आप ये world famous Caesar salad अराम से घर में ही बनाएए और अपनी प्यारी सी family के साथ enjoy करिए अब करेंगे अब ये बनाएजन बनाएभा जैसी में आप अब ये नदो आपाप अब बनाएप अब बनाएभा ग्योंगर